नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का एबीपी गंगा में आपके साथ हुमेदी पबासिला किसी बात को लेकर विवाद यहां पर हुआ और देखे पैटल डलवाने को लेकर कहा जा रहा है कि दो गुट आपस में ही भिड़ गए हैं काफी देर तक बहस और उसके बाद बहस मारपीट में तब्दील हो गई पैटल पंपर यह जो मारपीट उसका यह विडियो सोशल मीडिया पर भी लगातार वाइरल हो रहा है दो गुट यहां पर मौट यहां पर मौट यहां पर महिलाई भी इसमें दिखाई दे रही हैं मारपीट का यह विडियो सोशल मीडिया पर लगातार वाइरल एक और बड़ी ख़बर है अगासे बाद से उसे भी आपको रुबरु करवा दे जहां गोविन्दपुरा मिलाके में लाइव रस्क्यू की तस्वीरे सामने आई हैं यहां नाले में गिरी बच्चे को लोगों के वबस्ताएं हैं नाला खुला है उसमें लोग गिर रहे हैं और इस बच्ची की किस्वत अच्छी थी कि नजर लोगों की पड़ गई वरना आप अंदाजा लगाए कि घुट घुट कर उसकी मौत हो जाती आसपास के लोगों ने रिस्क्यू करके बच्ची को निकाला कई कई दिनों से ये नाला खुला हुआ था थाना कवी नगर शित्र के गोविंद पुरम इलाके की घटना है और यह वही गाजियाबाद है जहां सवाल पूछ लिए तो पुलिस धक्का मुक्की करती है लेकिन आप देखिए जिंदगी भगवान भरों से चल रही है और बड़ी मुश्किल से लोगों ने बच्चे को सा कुशल बहर निकाला अब लोगों का विस्टा प्रशासिय पर भी कूप रहा है कई दिनों से ये नाला खुला हुआ है कोई भी इसमें गिर सकता है कभी भी कोई बड़ा हादिसा हो सकता है लिकिन लोगों की सजब्ता की बच्चे को बचा लिया गया वरना बच्चे के जान जा सकती थी और इस पर प्रशासित के लिज़र अभी तक नहीं पड़ी है जिसको लेकर लोगों में सबर्दस कुस्ता है और चलिए अब शुरू करते हैं खबरें ताबर तो गाज़ाबाद के एक पैट्रल पंप पर जंप करूए मारपीट पैट्रल को लेकर पंप कर्मियों से विवाद हुआ था मारपीट का विजियो तोशल नीडिया पर हुआ वाईरल गाज़ियवाद में बात्पा विधायक ने बैंक में लगाया ताला लोनी विधायक अंद किशोर गुर्जर ने बैंक के ब्रांच में ताला लगा दिया बैंक पर प्रधान मंत्री योजना के तैद लोन ना देने का लगाया आरोप पिधायक ने बैंक स्टाफ को फटकार लगाई अल्टिमेटम देकर ताले खोली लखनो में मुटिजा की ATS अनाये के लिंक कॉट में हुई पेशी एटेस ने योजनाये के आरोप में मागी है मुटिजा के कस्टडी रिमांड कुछ देर में मुटिजा के कस्टडी रिमांड की अर्ची पर सिलवर बलिया पेपर लीक मामले में गिरफतार पत्रकारों को जमानत मिली पेपर लीक मामले में तीनों पत्रकारों को जमानत मिल गई घ्रइस के गजरौला में तेज रफटार कार ने स्कूरूटी कुमारी टक्कर स्कुर्टी सवारती निवगं गमीरूप से घायल एक यवगं का पैर टूटा हाथ से का लाइव वीडियो स्विस्थ टीवी में में कहे ग्रेटिनोईडा में लकडी की फैक्टरी में शॉट सर्किट से भयंकर आग लगी, पल भर में आग में लिया वित्राल रूप, फैक्टरी में काम कर रहे कर्मचारियों ने भाग कर बचाई अपनी जान, सुरजपूर्थ अनाक्षेत्र के और दोगिक्षेत्र का पुरामाग लगने के सोचना मिलते ही पहुचा दमकर वभाग चार लोगो को रेस्प्यों किया गया हमिरपूर के गल्ला मंडी के पास जाड़ियों में लगी आग जिरे जिरे फैल कर गल्ला मंडी तक पहुची, दमकल विभाग ने पौंके पर पहुच कर आग पर काबू पाया मेर के जिक्षता में हुई दिरादून नगर निगम की बोर्ट बैठक नई बस्ती चंदर रोड का नाम शहीद राजेश रावत के नाम पर रखने का प्रस्ताव पास हुआ दुकानों के आके रिहडी लगाने पर दो हंदार रोपए के जुर्माना लगाने का भी प्रस्ताव पास हुआ दिरादून नगर निगम की बोर्ट बैठक में हुआ हंगामा नई बस्ती चंदर रोड का नाम शहीद राजेश रावत के नाम पर रखे जाने का विवोद कई पास्तों ने नाराज़गी जबाए योगी सरकार का किसानों को बड़ा तोफा सोलर पंप लगाने पर किसानों को मिलेंगे एक लाख रुपए जल्द कैबिनेट में लाए जाएगा प्रस्ता यूजना पर करीब दो करोड का आएगा खर्च इस यूजना से बिजली की खपत में कमी आएगे और खेती की लागए प्रकार का एक्शन बिना मानिता के चल रहे स्कूल बंद कराने की आदेश दिये गए है एई लाक रोपे जुमाना भी वसुला जाएगा बिना मानिता वाले स्कूल के बच्चे दूस्ते स्कूलों में पूंगे शिर्ट पहली दफा गायों के लिए यूपी में शुरू होकी एंबुलेंस सेवा उनीसो बासट डायल करने पर पहुँचेगी पशुची किस्ता विभागी तीम एक खंटे के अंदर गौवंश का इलाज करने पहुचेगी तीम और साल भर में निराक्षित पशों से राहत दिलाने की तैयारे आज़म खान से मिलने के लिए नेताओं में लगी होड कॉंगरेस नेता प्रोमोट किस्टम ने की मुलाकात सीता पुर जेल जाकर आज़म को गीता भेट की कल वीमारी की बात कहकर आज़म ने सफा नेताओं से मिलने से इंकार किया था मत्स विवाग से जोड़े योजनाओं का मंत्री के जगा बेटे पर निरिक्षन करने का रूप संजर निशाद के बेटे प्रभिन निशाद की तस्वीर सामें आई मत्स डिको को हाई टेक फिश मंडी में बदलने की उजना का कर रहे थे निरिक्षन मेटिंग में भी दिखते हैं मंत्री के बेटे रेपटी सीम और स्वास्त मंत्री ब्रजेश पाठक ने गुंडगा किया दौरा सरकीठ हाऊस में स्वास्त विभाग के एधिकारों के साथ साथ दियम और एसप्री के साथ की बैठक कर्मियों को कमियों को दूर करके लोगों का ध्यान रखने की खिताय भी थे बिजिश पाटक ने कहा गुंडा के टीवी के मरीजों की पहचान करें और उनके इलाज के लिए पहल करें साथी बताये टीवी के मरीजों को डेटा फंडिंग कराई जाए संगटन में पूर मंत्री और हारे पूर मंत्रियों को मिल सकती है जगह संगठन में जगए ना मिलने पर निगमायोग में मिल सकती है जगए योगी मंत्री मंदल 2.2 में नहीं मिली थी पूर मंत्रियों को जगए सीम योगी के दूसरे कारिकाल को एक महीना पूरा 25 मार्ज को योगी आदितिनाद ने लिए दूसरी बार सीम बनने के शपत एक महीने में सीम योगी ने लिए कई बड़े फैस ने 26 अप्रिल को मुखे मंत्री योगी आदितिनाद ने बुलाई कैबिनेट की बैटरक सुभा 11 बजे लोगभवन में होगी मेटिंग कई महत्रपूल प्रस्ताओ पर कैबिनेट की लग सकती है मुखत हमती नंदन बहुगुणा की जरनती पर दहरादून में उनकी प्रतिमा पर सीम पुश्कर सिंखामी समीत कई मंत्रियों और नेताओ ने किया माले अरपण मुखत मंत्री ने हमती नंदन बहुगुणा को याद करते वे कहा आज हमें उनसे सीख लेने की आवशकता है श्रीनगर में SSB की पासिंग आउट परेट का किया गया आयोजन सियम पुश्टर सिंधामी ने ली परेट की सलामी देश की सेना को मिले 278 नए जवान लखनों में सियम योगी आदितिनाथ ने लगाया जनता दर्बार लोगों से मुलाकात कर सुनी उनके समस्याएं अधिकारियों को समस्याओं को दूर करने की निर्दिश्टी गाजबाद की लोणी की भाजपा विधायक लंदिकिशुर गुर्जर का दावा वन विभाग की जमीन पर बनी है इलाके की एक कॉलिनी जमीन पर कब्जा कर लोगों ने बना लिया है मकान इसकी शिकायत मुक्रमंत्री से करने की बात करी जिरादूर में आउट्सोर्स कर विशारियों का धरना पी डवलोडी विभाग की आउट्सोर्स कर विशारियों इस दिया धरना अमरण अंसन की शुर्बात की प्रधानुत्री मोदी कोरुना पर 27 अप्रल को करेंगे मिटिंग्स, सभी मुख्रे मंतरियों के साथ कोरुना की हालात पर समिक्षा बैंटर करेंगे प्याइम, वीडियो कॉंफरेंसिंग जरी होंगे मिटिंग्स, वास्त सचीव राजेश पूर्चन कोरुना की वर्तमान देश में विशले 24 गंडे में कोरोना के 2541 दैं मावले दर्ज 1862 लोग डिश्याज, 30 लोगों की कोरोना से मौत, संक्रमितों का आकड़ा पहुँचा 4 करोड़ 30,666 देश भर में कोरोना के आक्टिव केसिस बढ़कर हुए 16,522 अब तक 4,25,21,340 लोग कोरोना से रिकवर हो च बारत में वीते दिन कोरोना वाइरस के लिए 3,215 सेंपल टेश रहिवार तक 83 करोड़ 50,19,870 सेंपल की जा चुगे हैं टेश वैक्सीन लगाने वालों की संख्या हुए 187 करोड़ 1,95,781 योपी में फिर बढ़ी कोरोना की रफटार पिछले 24 घंटे में 213 नए केस दर्श के गए हैं दो मरिसों के जान भी गई है लगनों के लोग मौटिलिया गर्स कॉलिज में दो चात्राओं के कोविद पॉसिटिव मिलने के बाद स्कूल दो दिन के लिए बंद कर दिया गया गाजिया बाद वेने 24 पर टर्क में लगे आग, कुछी देर में दोदू कर जलने लगा टर्क, फाइर्व भाइबाग में मौके पर पहुंचे और आग पर काबू पाया टरक में परीची दवाई ट्रुक ने बाइक सवार को टकर मार दी थी जिसके बाद ट्रुक में बाइक फसने से आग लग गई बाइक सवार तीन युवकों में से एक ही मौत हुई वही दो युवकों को अस्पिताल में भटते करवाए गया हाथ से के बाद ट्रुक का ड्राइवर फरार हुआ अभी भी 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 भीषोनाग की चपेट में उत्रकाशी के जंगल दोधू कर जल रखे हैं बलरांपुर के भवरी गाओं में अग्यात कारणों से लगी आग में पांच जोपड़िया जल कर राक, भेंकर आग में जोपड़ियों में रखा सारा समान जल गया प्यूरित ग्रामियों ने थिकारियों से मदद की भुवार लगा मौमे जलेबी की दुकान में सिलेंडर फटने से हदसा हुआ दुकानदार आग में जुलसा आग में बाइक जलकर राख दमकल की गाड़ी ने आग पर पाया काबूर तोला थनाक्षेत्र के इमाम गंज के पास के खटना जासी, खर्जुराहो रोड़ पर दो मोटर साइकल की आमने सामने भुड़ेत्र में दो लोगों की दर्दनाक मौत वी, दो को मेडिकल कॉलिज में रैफर किया गया पायियों के करन्ट लगने समौध खेत में सीजाई करने के लिए लोगों की सरीया से नाली कोलने की कर रहे कोशिश इसी दोरान खेत की उपर हाइटेंशन तार में सरीया लगने से हुआ हाथसा ललाओर गुरदानपूर का मामला श्रावस्तिके सदर बाजार में दिन दहाड़े व्याफारी के घर में घुसकर मगला का मडर पोन से लगपत जमीन पर मिला मगला का शब एस पी समेट कई अलादिकारी और भारी संखर में पुलिस फोर्स घटना इस्तल पर पहुंटी सिदार दगर के उसका धारा चेतर में दलत युवक की मौट की बाद ववाल गुसाए ग्रामिडो ने अशोक मार्ग पर युवक का शबर करहंगामा कर दिया दोशियों के खिलाब कारवाई की मांग की मामले में पांच आरूपियों पी हो चुकी है गरिफ्तारी अमेटिंग में पुलिस और बदमाशों के बीश मुर्भेड दोनों और से कई डाउंड फाइरिंग की गई 25,000 की नामी गैंग्स्टर महीश सिंग और उसके साथी को लगी गोली बदमाशों की गोली लगने से सोची प्रभारी भी खाये हो है बदमाशों के पास से पुलिस ने दो पिश्टल और एक स्कॉर्पियो बरामत किया सभी घायलों का जगदीश पूर सीएच सी में चला है इलाज जगदीश पूर्थाना चेद्र के जंगल में हुई थी मुर्भेड लगनों में युवती से सर्याम चेड़काने के बाद विवाद मार्पीट और गाली गलोज का विडियो सोचो मीडिया पर वाइरल आमबेटकर पार्क चौके इलाके का मामला कुछ दिन पहले भी मार्पीट में कई युवा को हुए थे खाय गिरफ्तार आईपील में सटेवाजी को लेकर लगनों में युवक को पेट्रूल चिड़क कर आख लगाने का मामला सामने आया इस्थानी पार्चाथर से दिख्षिक्त के गुरूगों पर लगा आरोप पुलिस का दावा युवक ने खुद लगाई आग गंभीर हालत में स्पटाल में बढ़े लगनो में चेकिंग के दहरान पुलिस पर हमला कई युवकों ने चेकिंग के दोरान दरोगा से कीमार पीट दो आरूपियों को पुलिस ने पकड़ा बाधि फरार युवकों की तलाश में जूटी हुई है पुलिस महमें दिद धारे लोट पार्ट की कोशिच नाकाम जलरी की दुकान में खुझे बदमाश लूट का विरोध करने पर बंदू के बट से दुकान दार को किया घायल आसपास के लोगों ने एक लुटेरे को पकड़ा दो फरार बदमाशों के धर पकड़ के लिए जूटी पुलिस पकड़ के बदमाशों के बीच हुई मुद्धेर एक बदमाश के पैर में लगी कोली दो बदमाश मोके से फरार हुए पकड़ के बदमाश पर पश्रू कुरूर्टा के कई मुकद में तर्ज है बदमाश के पास से मिला चाकू शूरा, तमंचा और दो कार्तू से एक पश्रू को भी पुलिस ने किया बरामत घायल बदमाश को जिला स्पताल में कराए गया भरती कानपुर में क्राइम ब्रांच के दारोगा मुहमद आसिफ की टॉप तेन में शामिल अपराधी अंकित ओ, तोमर के साथ तस्वीर वाइरल होने पर हड़कंप, जॉइन्ट सीपी आनंदि प्रकाश ने दारोगा को किया सस्परिंट जांच के लिए कमिटी कचित की कई है उत्राखंड में विज्दी की कटोथी का होगा समाधान, उत्राखंड का पाउर कॉर्परेशन लिमिटेट के म्टी अनिल कुमार का दावा एक हफ़ते में विज्दी कटोथी की समस्या का समाधान होगा सपके पुर्विधायक रामेश्वर सिंग यादव और पूर जिला पंचरात अध्याक्ष जुगेंडर सिंग यादव के घर पर पुलिस का छापा गैंगस्तर अक्ट में वांचित दोनों भाई सपानेताओं के गिरफतारी के लिए भारे पुलिस वल के साथ चाप अमारा खिया दुगदुकास मंतरी धरपाल सिंग पहुंचिए बारा बंकी विभागी अधिकारियों के साथ बैठक के और सभी सरकारी योजनाओं की गहनता समिक्षा की कैबिनेट मंतरी धरपाल सिंग ने कहा कि जिलों में इस थापित होगा भूसा बैंक जल्द मिलेगी लोगों को जल्द शक्ती मंतरी स्वतन देव सिंग बारांसी पहुंचे जहां पर उन्हों ने तमाम यूजनाओं को जल्द पूरा करने का निरदेश अधिकारियों को दिया पुद्राकन के कोड़वार में हाथी ने ली पुलिस कर्मी की जान मॉनिंग वॉक के लिए निकले पुलिस कर्मी पर हाथी ने किया हमला हाथे के पतकने से बुरी तरह जखमी पुलिस कर्मी ने लार पिद दौरान तम दोड़ा मुराधाबाद में स्निफर डॉग के मुरृत्टी होने पर डॉग को पुलिस लाएं पूरे राजकी सम्मान के साथ पुलिस वालों ने सलामी देकर आखरी विदाई दी इस निफर डॉग लगबग 10 साल से मुराधाबाद पुलिस के साथ काम कर रहा है बदाई में बिशली की समस्या से परशान किसान ने दिया आत्मा हत्या करने के चितावनी मुक्यमंत्र के नाम भेजा चितावनी पत्र थाना उग्यती शेत्र का मामला अमरोहा में पुलिस दंगायों से नपटने के लिए मौक्डल की पुलिस अधिक्शक विनी जैसुवाल के साथ जिले भर के पुलिस कर्मियों को किसी विया कास्मे किस्तिते से नपटने के लिए मैदान में दंगानी अंतरन अभ्यास करवाये गया पुलिस अधिक्शक विनी जैसवाल ने पुलिस कर्मियों को तोर तरीके बुगाए आजम गर्जले में गंगा जमनी तैजेब की बैतरीन मिसाल की तस्वीराई सामने हिंदू बेटे के शादे के लिए मुस्लिम परिवार ने अपने आंगर में बनवाया मन्रप चैसु सत्रांग डूटा संसेक सत्रा सोगिनीचे निफ्टी बैंक शेयर चले